हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने चैनल एजे टेक्नो पे। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि JTC में आपको क्या क्या लेकर जाना है और पीएससी वालों का मेडिकल कब से होने वाला है। तो आप जितना भी आपका जितना भी सारा डाउट है हम इसी वीडियो में पूरा क्लियर करने वाले हैं। तो आज के वीडियो इसी टॉपिक पे होने वाला है, तो सो लास्ट तक बने रहिएगा हमारे साथ इसी वीडियो में और अपना सारा डाउट क्लियर कीजिएगा। तो दोस्तों इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियोज़ होंगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेंगी, न्यूज़ आप तक पहुंचती रहेगी और आप हमेशा अपडेट रहेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि यहाँ पे JTC में अगर आपको क्या क्या लेके जाना है। तो जहाँ पे आपको पता ही होगा कि यहाँ पे जो सिविल पुलिस का है, तो यहाँ पे जितना सिविल पुलिस वाले बच्चे थे तो उनकी जे JTC लिस्ट कुछ दिन पहले ही अभी हाल ही में पब्लिश की गई है। तो उनका जो सेंटर मिला है तो उनको अपने सेंटर पे क्या क्या लेके जाना है वो सारी मैं यहाँ पे बताता जा रहा हूँ। आप वो अपना एक लिस्ट पे उसको आप नोट करते जाइएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आप एक बॉक्स ले जाएंगे, मतलब बक्सा जिसे बोलते हैं, यानी जो एक संदूक टाइप का होता है छोटा वाला, तो आप उसको लेके जाएंगे। आप यहाँ ट्रॉली बैग के या फिर बैग के चक्कर में ना पड़िएगा, क्योंकि दिन में आपको कम से कम चार से पाँच बार उसको ओपन करना रहेगा। तो ट्रॉली बैग तो आप समझते ही हैं कि फैशन के दौर में गारंटी की कोई वैल्यू नहीं होती। ठीक है, तो उसकी चैन कब फेल हो जाए, कब क्या हो जाए, कोई दिक्कत आ जाए तो आपको फिर वहाँ पे भागना पड़ सकता है। तो उस सबसे बचने के लिए आप वहाँ पर एक अपने साथ सबसे पहले तो एक बॉक्स ले जाएं मीडियम साइज़ का। ठीक है, और उसके बाद आपको यहाँ पे फिर बॉक्स के बाद अगर आपकी जो डेली मेंटेनेंस की बात करते हैं तो उस उस पर आपको क्या लेके जाना है, तो आपको अपना जो सेविंग बैग है एक तैयार कर लेना है अपने सेविंग के लिए। अगर आप बॉयज़ हो तो अपने सेविंग के लिए आपको, और अपना टूथब्रश, मंजन, ये सारा कुछ अपना रख लेना है। ठीक है, और उसके बाद आपको दो जोड़ी जो कपड़े हैं, मतलब जैसे लोअर टी शर्ट हो गया, इस टाइप के लूज़ कपड़े आपको दो जोड़ी अपने कम से कम रखने हैं। और आपके जो अंडर गारमेंट्स हैं, जैसे अंडरवियर हो गया, बनियान हो गया, अगर आप जेंट्स हैं तो ये कम से कम नहीं तो तीन पेयर आप रख लीजिए। तीन से ज़्यादा ही रखिएगा, कम से कम चार, बट तीन से कम मत रखिएगा। और क्योंकि यहाँ पे जो सेंटर पे ये सब ज़्यादा चोरी होते हैं, ठीक है, ज़्यादा कलर आते नहीं है इस पर, सब मैच करते हैं तो इधर उधर हो जाते हैं। तो आप इसमें कहीं पर भी आप एक छोटा सा स्टार या कुछ भी अपना सिंबल जो है आप बना सकते हैं कि ताकि आपको जो कपड़ा है वो आपको पहचान में आ जाए कभी अगर खोए तो। तो आप चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं। ठीक है, तो इसके बाद फिर बात करते हैं आपकी बेडशीट की। तो आपको एक वाइट बेडशीट आपको लेके जानी है। वाइट बेडशीट कब यूज़ करनी होगी आपको, जब आप अपना बेड छोड़ के जाएंगे पेटी वेटी के लिए, तो उसके ऊपर से आपको वाइट बेडशीट आपको डालनी होगी, ठीक है। और एक बेडशीट आपको ऐसे लेके जानी होगी कि जब आप लेटेंगे सोएंगे तो वो बेडशीट आपको बिछानी होगी। उसके बाद आपको अपना बूट पॉलिश, बूट ब्रश ये भी आपको रखना है, क्योंकि आपको वहाँ पे शूज़ होंगे उसको भी आपको पॉलिश करना होगा डेली। और फिर इसके बाद बात करते हैं आपको, तो एक आप अपने साथ गमछा भी हमेशा रखिएगा, ताकि अभी क्योंकि गर्मी का मौसम है तो ज़रूरत पड़ेगी, तो आप अपने साथ गमछा भी रखें अपना, तो ज़्यादा बेटर होगा। फिर इसके बाद बात कर लेते हैं तो सबसे मेन बात अभी तो बाकी रह गई है, तो वो है आपको खाने के लिए मतलब जो प्लेट होगी, गिलास, चम्मच, कटोरी, तो वो कैसे करना है। तो आपको दो छोटी कटोरी, एक चम्मच और एक थाली और एक गिलास आपके साथ हमेशा आपको रखना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको ये भी रखना है। तो इतना सारा चीज़ आप अपने साथ रखिएगा। तो जो मैं सबसे मेन फोकस जो मैं कर रहा हूँ तो वो आपका है बॉक्स। आप बॉक्स ज़रूर ले जाइएगा, वरना आपको पछताना पड़ जाएगा। ये आपको बॉक्स मालूम होगा, अगर आपके घर में कोई आर्मी हो में होगा या फिर कोई पुलिस में होगा तो लेके जाते हैं तो आपको मालूम होगा कि कौन सा बॉक्स और किस साइज़ का लगता है, ठीक है। और बॉक्स के ऊपर अपना चाहो तो आप अपना नाम भी लिखवा सकते हो, ठीक है। तो आपको बॉक्स तो मेन है, मैं तो मस्ट आपको यही सलाह दूंगा कि आप बॉक्स लेकर जाएं, ट्रॉली बैग या फिर बैग के चक्कर में ना पड़ें, क्योंकि वहाँ पे डेली आपको अपना उसको चार से पाँच बार दिन में ओपन करना पड़ेगा, डेली का काम है, ठीक है। इतना कुछ हो गया। अब इसके बाद आपको जो अपना डॉक्यूमेंट है ओरिजिनल, वो भी आपको अपने साथ रखना है। तो उसको सेफ रखने के लिए आप अपना एक जो बॉक्स होगा उसमें लॉक लगाने के लिए आप लॉक भी लेके जाएं और उसका कम से कम दो चाबी हो, ठीक है। तो लॉक भी आपको मस्ट है कि आप लॉक लेके जाएं। अगर आपके पास एक चैन आती है, जो खासकर जो आर्मी वाले या पुलिस वाले बंदे होते हैं, जिसके घर पे कोई होगा तो उसको मालूम होगा, एक चैन आती है जो बॉक्स वॉक्स में लगा कर चारपाई से या किसी चीज़ से एडजस्ट कर दिया जाता है कि चोरी ना हो। तो आप वो चैन भी अपने साथ लेके जा सकते हैं, तो वो आपके लिए वहाँ पे बहुत हेल्पफुल होने वाली है। तो इतना सारा सामान आपको लेके जाना था। अब बात कर लेते हैं यहाँ के पीएससी वाले बच्चों के मेडिकल का होगा। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे बड़ा जो डाउट बना हुआ है पीएससी वाले बच्चों का कि इनका मेडिकल कब से करवाएगा। तो दोस्तों अभी तक कोई भी ऑफिशियली वेबसाइट में कोई भी ऑफिशियली न्यूज़ ऐसा नहीं आया है कि पीएससी वाले बच्चों का मेडिकल कब से स्टार्ट होने वाला है, कब से नहीं होने वाला, इनकी ज्वाइनिंग कब होगी। अभी इसका कोई भी ऑफिशियली न्यूज़ नहीं है, अभी जो पुराना न्यूज़ है वही ग्यारह नवंबर, ठीक है। तो ग्यारह नवंबर का सब अभी वेट कर रहे हैं। तो मैंने आप लोगों से कितनी बार कहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा वीडियो को, हैशटैग लगा के यूज़ कीजिए, सभी चीज़ में शेयर कीजिएगा, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, ताकि सरकार तक आवाज़ पहुंच सके। बस अभी हमारे जो अट्ठारह हज़ार भाई थे इसमें सिर्फ दो सौ से तीन सौ बच्चे ही अभी शायद जागरूक हुए, बाकी के सब के सब रेस्ट कर रहे हैं। तो भाई आप लोग रेस्ट करिए और आप अपने जनवरी वो सॉरी नवंबर जब आएगी ग्यारह नवंबर तो आप अपनी ज्वाइनिंग ले लीजिएगा, ठीक है। तो अब आपका उम्मीद करता हूँ जो भी डाउट था तो वो सारा यहाँ पे क्लियर हो गया। अब हाँ, कुछ बच्चे हैं जिनका भी मेडिकल नहीं हुआ है तो ज़्यादा आपको टेंशन नहीं लेने की ज़रूरत है। आपका जो मेडिकल है वो ट्वेंटी फाइव से पहले हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, क्योंकि मेरा डिस्ट्रिक्ट जो रावली है यहाँ पे भी अभी करीब एक हफ्ते से मेडिकल रुका हुआ था, अभी यह फिर से मेडिकल स्टार्ट हुआ, तेईस तारीख से मेडिकल फिर से लगा हुआ है। तो तेईस चौबीस पच्चीस में सारा क्लियर हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे मेडिकल जो है सबका वो क्लियर हो जाएगा। और मेडिकल में देखने को यह मिल रहा है कि जो पहले इतना टफ मेडिकल होता वो अब थोड़ा सा नॉर्मल और हो गया। तो ये चीज़ें है, ये खुशखबरी है सभी जो बाद में जिन बच्चों का हो रहा है मेडिकल, तो अब मेडिकल थोड़ा सा ईजी हो रहा है और लड़कियाँ जो है लड़, कोई भी लड़की मेडिकल में बाहर नहीं हो रही, ठीक है। तो तो आज की वीडियो में बस इतनी ही न्यूज़ थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा आपको जितना लाइक आता है मुझे उतना मोटिवेशन मिलता है और उतना ही मैं अपना अच्छा बेस्ट कंटेंट देने की आपको कोशिश करता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो को पसंद आएगा। अगर वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपना प्यार ऐसे ही बनाए रहेगा। कोई भी डाउट है तो वीडियो के कमेंट में कीजिएगा, आपको कमेंट पर उसका रिप्लाई जरूर मिलेगा। तो अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।